अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, बहुत ही अच्छी खबर आपको मैं सुनाने वाला हूँ। यदि आप कुवैत में रहते हो या फिर कोई भी गल्फ कंट्री से यदि आप ताल्लुकात रखते हो तो वहाँ पे authority of minister ministry of health की तरफ से वहाँ पे एक प्लानिंग की जा रही है, यानी दोस्तों एक मुहिम बनाया जा रहा है जिनमें से जितनी भी गल्फ कंट्री है, चाहे वो कुवैत हो, कतर हो, बहरीन हो, ओमान हो, वो सभी गल्फ कंट्रियों से एक दूसरे से वहाँ पे नॉर्मल फ्लाइट चालू करने की एक तरह का प्लान बनाया जा रहा है, एक मैकेनिज्म प्लान बन रहा है जिसके तहत ये प्लान को बनाया जाएगा। बनाने के बाद दोस्तों ये जब कैबिनेट मीटिंग वहाँ पे की जाएगी तो कैबिनेट मीटिंग वहाँ पे पेश किया जाएगा। तो साथियों फिलहाल अभी इस पर भी बातचीत चल रही है, काम चल रहा है इस पर। जैसे प्लान ये बनकर तैयार हो जाएगा, लोग वहाँ पे कैबिनेट मीटिंग जब अगले हफ्ता वहाँ पे रखा जाएगा तो उस कैबिनेट मीटिंग में ये बिल को रखा जाएगा। यदि वो बिल पास होता है तो सभी गल्फ कंट्री को वहाँ पे आने की अनुमति, या फिर कुवैत के लोग वहाँ पे जाना चाहते हैं या फिर दूसरे गल्फ कंट्री के लोग कुवैत आना चाहते हैं तो उन लोगों को सभी को आने की अनुमति या जाने की अनुमति आपको वहाँ पे लोगों को मिल जाएगी। क्योंकि इसका बड़ा रीज़न दोस्तों ये है कि जितने भी गल्फ कंट्री है, सभी गल्फ कंट्रियों में वैक्सीनेशन का जो कार्य है काफ़ी तेज़ी से चल रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वहाँ के वैक्सीन दी जा चुकी है। क्योंकि जितने भी गल्फ कंट्री वहाँ पे जनसंख्या जो काफ़ी कम है, इसलिए दोस्तों वहाँ पे बहुत ही जल्दी सभी देशों में स्टार्ट कर दिया जाएगा। अगली खबर साथियों काफ़ी अच्छी आ रही है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बहुत ही जल्दी कुवैत जो है लोगों को लाना शुरू करेगी। तो दोस्तों 1900 टीचरों को जो अप, जो अपने अपने देश में फंसे हुए हैं, जिनका वीज़ा एक्सपायर हो चुका है, इकामा रिन्यूअल नहीं हो रहा है, तो उन लोगों को दोस्तों वहाँ पे वहाँ पे री एंट्री की जाएगी, उन लोगों को इकामा को रिन्यूअल किया जाएगा और अगस्त के स्टार्टिंग से ही सभी को लाने की प्रक्रिया जो है शुरू की जाएगी, चाहे वो किसी भी देश से ताल्लुकात रखते हों। क्योंकि सितंबर में आपको पता ही होगा, यदि मेरा वीडियो को देखते हैं तो सितंबर के महीने से दोस्तों वहाँ पे स्कूल कॉलेजेस जो है वो स्टार्ट होने वाली है। इस तरह से उन्नीस सौ वहाँ पे टीचरों को वहाँ पे टारगेट किया गया है कि सभी को लाने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी अगस्त के पहले वीक से ही। जो टीचर वैक्सीन ले चुके होंगे उनको क्वारंटाइन नहीं रहना पड़ेगा, जो वैक्सीन नहीं लिए होंगे उनको चौदह दिन का क्वारंटाइन रहना पड़ेगा, उसके बाद सभी को लाया जाएगा। अगली खबर साथियों फिलीपींस फिलीपींस को लेकर आ रही। साथियों बताना चाहूँगा, फिलीपींस के जो लोग वर्कर को यदि आप वहाँ पे लाना चाहते हो, यदि कोई फैमिली वीज़ा वाला फिलीपींस में रह रहा है, यदि कोई लाना चाहता है तो उसको लाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। जिनका जिनका सैलरी दो हज़ार कुवैती दिनार तक का होगा उसी को लाने की अनुमति होगी। यदि वो चाहे या फिर कुवैत में दोस्तों जो स्पॉन्सर है उसको थ्रू लाया जा सकता है, पर यदि कोई फिलीपींस वाला चाहेगा कि मैं अपने फैमिली वाले को लाऊं तो उसको लाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अब साथियों एक बहुत ही एक दुखद खबर आ रही साथियों, वो पाकिस्तानी भाइयों के लिए, तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, कनाडा में वहाँ पे एक पाकिस्तान के चार फैमिली को वहाँ पे इस्लामोफोबिया के तहत वहाँ पे कुचल कर मार दिया गया। दोस्तों वो वो पाँच लोग थे, वो उसमें तीन महिलाएं थी, एक मर्द था, एक बच्चा था जो रोड क्रॉस कर रहा था, जिसके बाद वहाँ पे कनाडा के आदमी ने वहाँ पे देखा तो दोस्तों हुआ कि यूं कि वहाँ पे जब क्रॉस करते वक्त एक कैनेडियन शख्स ने ट्रक से सभी को कुचल दिया। दोस्तों वो सभी के मौके पे वहाँ पे मौत हो गई है, पर बच्चे की हालत अभी सीरियस है, वो बच गया है पर उसकी इलाज अभी चल रही है और बाकी जो चार लोग थे वो मौके पे ही मौत हो गई। तो दोस्तों इसको वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने जो पाकिस्तान के काफ़ी इस पर ये की निंदा किया और उनका कहना है कि इस्लामोफोबिया के तहत वहाँ पर हमारे देश के भाइयों को मारा गया और कनाडा के जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने भी इस पर काफ़ी दुख व्यक्त किया और उनका कहना है कि यहाँ इस देश में इस्लामोफोबिया बिल्कुल भी नहीं चलेगी। तो ये कुछ खबर थी साथियों जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़।